पानी हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी होता है। हर इंसान को दिन में आठ माइनस बारह गिलास पानी पीना चाहिए। पानी शरीर से जहरीले पदार्थों को बाहर निकलने में मदद करता है। खाना खाने के आधा घंटा पहले और बाद में पानी पीने से पाचन क्रिया सही रहती है। लेकिन कभी भी खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए। कुछ ऐसी खाने की चीजें होती हैं जिन्हें खाने के तुरंत बाद पानी पीने से स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। आज के इस लेख में हम आपको ऐसे ही खाद्य पदार्थों के बारे में बताने जा रहे हैं। चने। कभी भी भुने हुए चने खाने के बाद या चने की चाट खाने के बाद पानी नहीं पीना करने से। दरअसल चने पचाने के लिए हमारे शरीर को तीव्र पाचकाग्नि की जरूरत होती है। पानी पीने से यह अग्नि शांत हो जाती है, जिससे चने ठीक तरह से पच नहीं पाते हैं। ऐसे में चने खाने के बाद पानी पीने से पेट दर्द की समस्या हो सकती है। अमरूद। अक्सर अमरूद खाने के बाद पानी पीने की इच्छा होती है, लेकिन ऐसा करने से पेट में दर्द या गैस की समस्या हो सकती है। दरअसल अमरूद खाने के बाद पानी पीने से अमरूद के बीज ठीक तरह से पच नहीं पाते हैं। यही वजह है कि अमरूद खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए। चाय कॉफी। अगर आप भी चाय या कॉफी पीने के तुरंत बाद पानी पीते हैं तो यह आदत छोड़ दें। चाय कॉफी पीने के तुरंत बाद पानी पीने से पेट खराब हो सकता है और दांतों में झंझनाहट की समस्या हो सकती है। हमेशा चाय पीने के कम से कम 20 मिनट बाद ही पानी पीना चाहिए। फल। कभी भी मीठे फल जैसे सेब, केला आदि खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए। ऐसा करने से अपच या खांसी की समस्या हो सकती है। दरअसल फलों में एसिड और शुगर कंटेंट ज्यादा होता है। मीठे फलों के सेवन के बाद पानी पीने से अपच या खांसी की समस्या हो सकती है। वहीं खट्टे फल जैसे संतरा का सेवन करने के बाद पानी पीने से गले में दर्द, खराश या गला खराब होने का खतरा रहता है। मूंगफली। कभी भी मूंगफली खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए। दरअसल मूंगफली की तासीर गर्म होती है और पानी शीतल होता है। ऐसे में मूंगफली खाने के तुरंत बाद पानी पीने से खांसी की समस्या हो सकती है। इस वीडियो के सुझाव सामान्य जानकारी के लिए हैं। इन सुझावों और जानकारी को किसी डॉक्टर या मेडिकल प्रोफेशनल की सलाह के तौर पर न लें। किसी भी बीमारी के लक्षणों की स्थिति में डॉक्टर की सलाह जरूर लें।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।